दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं shopping campaign की। अगर आपकी कोई ई कॉमर्स स्टोर है और आप अपने ई कॉमर्स स्टोर के प्रोडक्ट्स को shopping campaign के थ्रू सेल करना चाहते हो तो आज ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में मैं step by step आपको shopping campaign बताऊंगा और शॉपिंग में भी स्टैंडर्ड shopping campaign इस वीडियो में हम सेटअप करने वाले हैं। मैं बता दूं दो टाइप के सब टाइप होते हैं, एक स्टैंडर्ड होता है, एक परफॉर्मेंस मैक्स होता है। स्टैंडर्ड shopping campaign में जो हमारे रिजल्ट है वो सर्च नेटवर्क्स पर शो होते हैं, इसीलिए हमें बेटर और लाइक क्वालिटी रिजल्ट मिलते हैं और लो कॉस्ट में मिलते हैं। लाइक रिजल्ट जो हमारी सेल होती है लो कॉस्ट में होती है, इसीलिए मुझे स्टैंडर्ड shopping campaign काफ़ी पसंद है। तो इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड shopping campaign का सेटअप करने वाले हैं। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूं, जिस भी स्टूडेंट ने हमारे digital shivam चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि हम आपके लिए डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, Google Ads से रिलेटेड सारी वीडियोस इस चैनल पर लाते रहते हैं। तो चलिए बात करते हैं कि कैसे आपको स्टैंडर्ड shopping campaign का सेटअप करना है। तो चलते हैं सीधे कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो गाइस हम कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ गए हैं। अब कंप्यूटर की स्क्रीन पर आने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पर स्टैंडर्ड shopping campaign बनाने वाले हैं। तो देखिए जैसा कि ये डैशबोर्ड है Google Ads का, तो सबसे पहले हम प्लस न्यू campaign पर क्लिक करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आता है व्हाट्स योर campaign ऑब्जेक्टिव। जब भी हम shopping campaign रन करते हैं मल्टीपल ऑब्जेक्टिव हमें दिखते हैं, sales, lead, website traffic. So हम यहाँ पर ऑब्जेक्टिव में सेल्स लेके चल रहे हैं क्योंकि हमारा मेन टारगेट है ज़्यादा से ज़्यादा सेल करना। सो हमने ऑब्जेक्टिव में सेल्स ले लिया और यहाँ पर कन्वर्जन गोल्स वगैरह आप प्रॉपर सेटअप कर लेना। कन्वर्जन गोल सेटअप करना नहीं आता तो सिंपली यूट्यूब पर सर्च कर लो conversion tracking digital Shivam for Shopify for e commerce, आपको जिसके लिए भी चाहिए उनकी वीडियोस मैंने अपलोड की हुई हैं, आराम से आपको मिल जाएंगी। अभी हम इसको करते हैं कंटिन्यू। जैसे ही आप कंटिन्यू करोगे campaign का टाइप आएगा। campaign के टाइप में हम सेल्स चाहते हैं, किसके थ्रू? Shopping Ads के थ्रू। तो हम यहाँ पर campaign के टाइप में शॉपिंग ले लेंगे। देखिए सबसे पहले आपके प्रोडक्ट Merchant Center पर ऐड होने चाहिए, क्योंकि shopping campaign में आपको प्रोडक्ट, अगर हम स्टैंडर्ड की बात करें तो आपको वन बाय वन प्रोडक्ट नहीं ऐड करने पड़ते। ऑटोमेटिक जो Google रहता है वो आपके Merchant Center से प्रोडक्ट उठा लेता है, वहीं से title, description वगैरह सब ले लेता है। ऑटोमेटिक जो आपके Merchant Center पे जो आप कीवर्ड लिस्टिंग करते हो, जो आपने अपनी वेबसाइट में keywords दिए हुए हैं टाइटल्स में, ऑटोमेटिक उन टाइटल्स के हिसाब से आपकी एड चलती है। इसीलिए प्रॉपर तरीके से Merchant Center सेटअप कर लेना और सारे प्रोडक्ट Merchant Center में ऐड कर देना। मैंने Merchant Center अभी अपना लिंक किया हुआ है, सो देख सकते हो यहाँ से आप Merchant Center लिंक कर लेना, Merchant Center क्रिएट कर लेना। फिर यहाँ पर जब आप क्रिएट कर लोगे तो यहाँ पर सिलेक्ट अकाउंट आएगा। अगर आपका सेम जीमेल से होगा तो आप सिंपली यहाँ से सिलेक्ट भी कर सकते हो, तो सिलेक्ट कर लेना।
अब इसके बाद देखिए, जैसा कि मैंने कहा दो टाइप के सब टाइप होते हैं, एक परफॉर्मेंस मैक्स होता है इसमें, एक आपका स्टैंडर्ड shopping campaign होता है। सो हम जिसकी बात करेंगे, हम बात करेंगे स्टैंडर्ड shopping campaign की, क्योंकि परफॉर्मेंस मैक्स जो होता है वो मल्टीपल प्लेटफॉर्म पर जाता है, यूट्यूब पर भी जाएगा, डिस्प्ले में भी जाएगा, फिर आपका सर्च में भी आएगा। लेकिन जो स्टैंडर्ड shopping campaign होता है देख सकते हो वो स्पेशली Google सर्च नेटवर्क पे जाता है। तो जो हमारे टारगेटेड कीवर्ड्स है, मान लो किसी को लैपटॉप लेना है तो वो सर्च कर रहा है लैपटॉप, तो लैपटॉप, तो वो वहाँ पे लैपटॉप के आपने देखे होंगे लाइक एड्स हो जाते हैं इमेज फॉर्म में। तो ये स्टैंडर्ड shopping campaign सर्च में आता है, इमेज फॉर्म में आता है, तो यहाँ से लाइक सेल के चांसेस हमारे बढ़ जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे स्टैंडर्ड shopping campaign ले लिया है, कंटिन्यू करते हैं। अब जैसे ही आप इसको कंटिन्यू करोगे आपके सामने campaign क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा, campaign का नेम आ जाता है। सबसे पहले हम ले लेते हैं सेल एड फॉर शॉपिफाई, एक नेम ले लिया, एग्जांपल के लिए मैंने नेम ले लिया। अब यहाँ पर देखिए ऑल प्रोडक्ट्स मैंने लिए हैं, all products from all feeds. अब बिडिंग में दो टाइप की देखो, दो तीन टाइप की देखते हो, मैक्सिमाइज के लिए टारगेट है ओ एस, मैनुअल सीपीसी। मैं यहाँ पे मैनुअल सीपीसी लेके चल रहा हूँ और अपने अकॉर्डिंग एक सीपीसी का अमाउंट सेट करूंगा पर क्लिक का। बिडिंग में मैंने मैनुअल सीपीसी ले लिया है और यहाँ पे बजट हम रख देते हैं डेली का सेवन हंड्रेड रुपीज़। Campaign की प्रायोरिटी हम इसको मीडियम रख देते हैं। आप जैसी प्रायोरिटी रखना चाहोगे उस हिसाब से आपकी ऐड बढ़ेगी। हाई भी रख सकते हो आप, लो भी रख सकते हो, मैं मीडियम लेके चलता हूँ, ठीक है। Campaign प्रायोरिटी के बाद यहाँ पे सबसे पहले टारगेटिंग में नेटवर्क आता है। देखिए आप सर्च नेटवर्क्स पे भी दिखाना चाहते हो, मतलब Google के सर्च पार्टनर प्लेटफॉर्म पे भी दिखाना चाहते हो, तब आप इसको चेक रख सकते हो। आप अनचेक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो most advertiser include their ads on Google search partner site. ये पार्टनर साइट्स के लिए है। अगर आप पार्टनर साइट्स पे भी आप ऐड दिखाना चाहते हो तो आप इसको चेक रख सकते हो। इसके बाद डिवाइस आता है तो मैं बता दूं डिवाइस लाइक Google ऑटोमेटिक यहाँ पर बाय डिफॉल्ट रहता है डिवाइस का ऑप्शन, इसको चेंज करने का ऑप्शन नहीं आता है। फिर इसका लोकेशन आता है, तो जो भी लाइक सिटी कंट्री लेवल पे आप टारगेटिंग करना चाहते हो यहाँ से कर सकते हो। स्टार्ट डेट एंड डेट आप यहाँ से सेट कर सकते हो। एड ग्रुप का नेम दे सकते हो। अब इसके बाद आता है बिड। अब पर क्लिक कितना अमाउंट देना चाहते हो, तो shopping campaign है, मैं यहाँ पे पर क्लिक तीन रुपए के आसपास मैंने यहाँ पर सेट कर दिया। हम इसको करते हैं क्रिएट, ठीक है। ये आप पर क्लिक का अमाउंट Google कीवर्ड प्लानर से ले सकते हो। तो इस तरीके से आपको इसको क्रिएट करना है। अच्छा मैं आपको बता दूं, ऑटोमेटिक आपने ऑल फीड सेलेक्ट किया तो जितने प्रोडक्ट आपके Google Merchant Center पर आपने लिस्ट किए होंगे ऑटोमेटिक यहाँ पर सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर ऐड लग जाएगी। आप यहाँ पे अमाउंट ऐड करोगे ऑटोमेटिक आपके प्रोडक्ट्स Google सर्च फीड जो सर्च नेटवर्क है उसमें Google सर्च है जो उसमें आपके shopping campaign में आपके प्रोडक्ट शो होने लगेंगे, वहां से आपकी सेल्स आने लगेंगी। तो आप स्टैंडर्ड shopping campaign में आपको प्रोडक्ट्स की इमेज वगैरह अपलोड नहीं करनी होती है, ये Google Merchant Center से ऑटोमेटिक ले लेता है। सो आज की वीडियो इतनी रखते हैं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you guys, thank you.